हेलो दोस्तों, I am back with another video. तो यार बहुत लंबे समय से हम इस बुक का समरी कर रहे हैं, Trading in the Zone by Mark Douglas, one of the best book है trading psychology को इंप्रूव करने के लिए। तो ऑलरेडी हमने टेन चैप्टर्स का समरी कर रखा है और ये फाइनल चैप्टर है चैप्टर इलेवन। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अल्टीमेटम मैं आप लोगों को देना चाहता हूँ, प्लीज़ इस बात को ध्यान से सुनिए। देखिए, हम अब तक टेन चैप्टर्स को पढ़ के ये बात तो जान चुके हैं, है ना, कि ट्रेडिंग में सक्सेसफुल हमको बनना है या फिर कंसिस्टेंटली सक्सेस पाना है तो it's all about psychology, है ना। ये प्योरली साइकोलॉजिकल का साइकोलॉजी का गेम है, ये तो समझ आ चुका है। और साइकोलॉजी को इम्प्रूव करना कोई एक दिन का काम नहीं है, है ना। हम ये टेन चैप्टर्स पढ़ चुके हैं, उसका समरी जान गए, इससे हमारा psychology इंप्रूव हो जाएगा ऐसा नहीं है। हम जो चीज़ों को जाने हैं उसको हमको डेली प्रैक्टिस करना है, डेली उसके बारे में चीज़ों को ऑब्जर्व करना है, हमको एग्जीक्यूशन करना है उस चीज़ों को। सिर्फ जान लेने से हमारा psychology इंप्रूव हो जाएगा ऐसा नहीं है। हम जो जान रहे हैं उसको ऑब्जर्व करना है, इम्प्लीमेंट करना है, रिलीजियसली इम्प्लीमेंट करना है, और धीरे-धीरे ये प्रोसेस आपके अंदर आएगा, धीरे-धीरे इसका हैबिट बनेगा। तो इस बात को समझिए, इस बुक को ख़त्म करने के बाद तुरंत हमको इसका इफेक्ट नहीं दिखने वाला। ये मत सोचिए बुक हमने पढ़ लिया समरी, अब तुरंत अगले दिन से हम बहुत ज़्यादा सक्सेस करेंगे, ट्रेडिंग हमारा एकदम अच्छा हो जाएगा, ऐसा नहीं है। प्रोसेस धीरे-धीरे होता है, धीरे-धीरे हमको खुद के अंदर सेल्फ इम्प्रूवमेंट करना है, सेल्फ डिसिप्लिन लेकर आना है, साइकोलॉजी को प्रूफ करना है, then only हम एक अच्छे से, अ, सक्सेसफुल हो सकते हैं इसमें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर इलेवन। दोस्तों एक बात बताना चाहता हूँ, video काफ़ी लंबी हो सकती है, इसलिए मैं डिस्क्रिप्शन में video का टाइमिंग के साथ दे दूंगा सब पार्ट्स। आप चाहें तो अगर स्किप करना चाहते हैं कुछ पार्ट्स को तो प्लीज़ स्किप मत करिए। आप ये करिए कि उस टाइम फ्रेम में जाके उस पर्टिकुलर टॉपिक को आप डायरेक्टली क्लिक करके देख लीजिए, क्योंकि एट लास्ट में कुछ एक एक्सरसाइज है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, उस एक्सरसाइज को हमको करना है। इसलिए जब आपके पास टाइम है तभी ये video को देखिए, या तो लाइक करके छोड़ दीजिए, जब टाइम है तब देखिए, या फिर आप जो डिस्क्रिप्शन में मैं डायरेक्ट टाइमिंग देख रहा हूँ उसका भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन स्किप करके मत देखिए, इससे आपको कुछ चीज़ें समझ नहीं आएंगी। तो फिर जो चैप्टर इलेवन है थिंकिंग लाइक अ trader, इस चैप्टर Mark Douglas ये बोलते हैं, अगर हम उनसे पूछें कि ट्रेडिंग सिंपल टर्म में ट्रेडिंग क्या है, तो वो कहते हैं it's just a pattern identification game. उनका कहना है कि ट्रेडिंग एक ऐसा गेम है जिसमें हमको पैटर्न्स को आइडेंटिफाई करना है, कुछ डिफाइन करना है रिस्क को, और कुछ तरीका होना चाहिए प्रॉफिट्स बुक करने का। अगर हम इन चीज़ों को फॉलो करते हैं उसके बाद हमको सिर्फ ट्रेड लेना है, बस इतना सिंपल है प्रोसेस। ट्रेड हमारे फेवर में भी आ सकता है, ट्रेड अगेंस्ट में भी जा सकता है। बस ये बोलते हैं कि ट्रेडिंग इतना सिंपल है, बट ये ईजी नहीं है। उनका ये कहना है ट्रेडिंग सिंपल है, कॉम्प्लेक्स नहीं है, बट आसान कतई नहीं है, है ना। जबकि वो ये भी कह रहे हैं कि ट्रेडिंग देखा जाए तो बहुत कठिन कामों में से एक है, है ना, ये इतना आसान नहीं है। जबकि इसको देखा जाए तो ये सबसे कठिन कामों में से एक हो सकता है। ट्रेडिंग में एक्सपर्टीज़ पाना बहुत ही कठिन हो सकता है, ये उनका कहना है।
तो वो आने वाले पार्ट्स में ये बताने वाले हैं कि जो भी एक trader का जो डेवलपमेंट होता है, है ना, वो बेसिकली तीन स्टेजेस में होता है। तो तीन स्टेजेस को डिफाइन कर रहे हैं। जो फर्स्ट स्टेज है वो है मैकेनिकल स्टेज। तो मैकेनिकल स्टेज को ऐसा स्टेज बता रहे हैं जिसमें हम कुछ Trading स्किल्स को डेवलप करते हैं। जो ये मैकेनिकल स्टेज है, इस स्टेज में हमको खुद के प्रति एक सेल्फ ट्रस्ट बिल्ड करना है कि हम ये जो एनवायरनमेंट अनलिमिटेड अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करिए, यस हम वहाँ से इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं, ऐसा खुद के लिए एक सेल्फ ट्रस्ट बिल्ड करना है। हमको ये सीखना है कि हमारा जो भी Trading सिस्टम है उसको हम फ्लॉलेसली बिना किसी हेजिटेशन के हम उसको एग्जीक्यूट कर सकें। हमको अपने माइंड को ट्रेन करना है कि हम प्रोबेबिलिटीज़ में सोच सकें। हमको ऐसा सोचना है, ऐसा एक बिलीफ सिस्टम डेवलप करना है कि yes I am a consistently successful trader. एक ऐसा स्ट्रॉन्ग बिलीफ सिस्टम हमको जनरेट करना है इस मैकेनिकल स्टेज में। इसमें कोई एनालिटिकल स्किल्स डेवलप करने की ज़रूरत नहीं है, ये कुछ पर्सनालिटी डेवलप करने वाले स्किल्स है जो हमको डेवलप करना है कि हमको कॉन्फिडेंट रहना है, हमको सेल्फ ट्रस्ट बिल्ड करना है इस मैकेनिकल स्टेज में। अगर हम उस बॉय का एग्जांपल ले देखें जिसका फर्स्ट बिलीफ क्या था कि डॉग्स आर डेंजरस, लेकिन जब वो अपने हम उम्र बच्चों को देखता है कि वो कुत्ते के साथ प्यार से खेल रहे हैं तो उसके अंदर एक बिलीफ जनरेट होता है, उसको भी खेलना है, है ना। और अगर फर्स्ट देखें तो क्या होगा उसके लिए, उस बच्चे के लिए कुत्ते के पास जाना, इवन उसके साथ खेलना, ये तो इम्पॉसिबल रहेगा ना एट फर्स्ट साइट। लेकिन नहीं, वो धीरे धीरे उसके स्ट्रॉन्ग डिज़ायर के कारण वो एक कुछ एक्शंस लेता है और कुत्तों के पास जाकर खेलता है। तो यहाँ पर क्या किया उस बच्चे ने, उसने पर्सनल ट्रांसफॉर्मेशन किया। तो यही वो बता रहे हैं कि हमको में हमको खुद में एक पर्सनल ट्रांसफॉर्मेशन करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स पर्सनल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए वो बता रहे हैं, फर्स्ट है विलिंगनेस टू चेंज, हम कितना ज़्यादा आतुर हैं खुद को चेंज करने के लिए। क्लैरिटी ऑफ our intent, हमारा कितना ज़्यादा जो भी इंटेंट है वो कितना क्लियर है। और थर्ड पॉइंट है स्ट्रेंथ ऑफ our desire, है ना, हम कुछ चीज़ चाह रहे हैं उसमें कितना ज़्यादा स्ट्रेंथ है। अगर ये चीज़ें हैं बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पावरफुल तो हम पर्सनल ट्रांसफॉर्मेशन कर सकते हैं। तो ये भी बता रहे हैं मैकेनिकल स्टेज में हमको कुछ पर्सनालिटी में इंफॉर्मेशन करना है। ये कोई Trading एनालिटिकल स्किल्स के बारे में बातें नहीं है, ये बस पर्सनालिटी को चेंज करने वाले स्किल्स के बारे में बातें थी फर्स्ट स्टेज में। जो सेकंड सब पार्ट है वो है ऑब्जर्व योरसेल्फ। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इसमें ये चीज़ बता रहे हैं कि हम जो भी एक्शंस लेते हैं हमको खुद को ऑब्जर्व करना स्टार्ट करना पड़ेगा। हमको देखना पड़ेगा कि हम सोच कैसे रहे हैं, हमारा थिंकिंग प्रोसेस कैसा है, हम एक्शंस कैसे ले रहे हैं। ये कहते हैं कि जो भी वो ये कहते हैं कि जो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है, हम जो भी Trading एरर कर रहे हैं उसका फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस यही है कि हम उस Trading एरर्स करने वाले थॉट प्रोसेस को पहचानें। और जो लास्ट लाइन होगा इस Trading एरर्स को पहचानने का वो ये होगा, जो हमने पहचाना है कि ये थिंकिंग प्रोसेस करना रॉन्ग है तो उस एक्शन को एलिमिनेट करना। Mark Douglas का कहना है to become a consistent successful trader हमको Trading एरर्स को अवॉइड करना है, है ना। जबकि वो ये कहते हैं कि मोस्ट कॉमन पीपल जो हम लोग आम आदमी हैं, हमारा एक बहुत एक नेचुरल प्रोसेस में आ चुका है कि हम मिस्टेक्स को एक्सेप्ट नहीं करते। ये हमारा नेचुरल हैबिट है कि हम मिस्टेक्स को एक्सेप्ट करते ही नहीं हैं। वो ये कहते हैं एवरीडे लाइफ में जो हम मिस्टेक्स करते हैं उसको हम एक्सेप्ट कर, उस मिस्टेक्स को एक्सेप्ट करने की ज़रूरत नहीं समझते। लेकिन Trading के केस में ऐसा नहीं है, क्योंकि Trading में जो हम मिस्टेक्स करते हैं छोटे मोटे, उसका जो इफेक्ट होता है बहुत डिजास्टर्स हो सकता है, बहुत बड़ा हो सकता है, क्योंकि वहाँ पर हम एक्चुअल पैसों में डील कर रहे हैं। इसलिए Trading में मिस्टेक्स को एक्सेप्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है और उससे सीखना बहुत इंपॉर्टेंट है। वो एक professional athletes, जो विनर एथलीट्स होते हैं, उनका एग्जांपल देते हुए ये बताते हैं कि जो विनर एथलीट्स होते हैं, है ना, उनका जो मेंटल फ्रेमवर्क होता है एक नॉर्मल कॉमन पीपल से टोटली डिफरेंट होता है, है ना। उसके उन लोगों के अंदर मिस्टेक्स को एक्नॉलेज करने और उसको एक्सेप्ट करने की एक अलग ही एबिलिटी होती है। ये शायद उनके कोचेस के द्वारा या फिर उनके पेरेंट्स के द्वारा या उनके जिस भी इन्वायरमेंट रहते हैं वहाँ पर उनको कुछ ऐसा थॉट प्रोसेस दिया गया हुआ है जिसकी वजह से जो भी वो मिस्टेक्स होती है छोटी मोटी उसको एक्सेप्ट करते हैं, और वो जो मिस्टेक्स को एक्सेप्ट करते हैं वो नेगेटिवली फ्रेमवर्क से नहीं बल्कि पॉजिटिवली माइंडसेट के साथ करते हैं और उस मिस्टेक्स से वो एक लर्निंग लेते हैं और उस मिस्टेक्स को इम्प्रूव करके एक बेटर एथलीट बनते हैं। Mark Douglas का कहना है to become a consistent successful trader, है ना, हमको Trading एरर्स को एलिमिनेट करना ही होगा। और वो बोलते हैं जब तक कि हम अपने मिस्टेक्स को एक्सेप्ट करना ना सीखें, जब तक उसको पहचानना ना सीखें, ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। इसलिए वो कह रहे हैं कि ऑब्जर्व your self first, है ना, अपने हमको एक्शंस को ऑब्जर्व करना है, हमको समझना है कि हम क्या एक्शंस ले रहे हैं और क्या मिस्टेक कर रहे हैं, और उस मिस्टेक को आइडेंटिफाई करना है और उसको धीरे धीरे एलिमिनेट करने की कोशिश करना है। ये जो मिस्टेक्स देख रहे हैं उसको नेगेटिवली सेंस में नहीं बल्कि पॉजिटिव माइंड के सेट के साथ हमको उसको देखना है। वो ये बता रहे हैं कि जो एक नॉर्मल पीपल होता है ना, उसका माइंडसेट कुछ ऐसा नहीं होता है, क्योंकि वो मिस्टेक जो करता है उसको नेगेटिवली चार्ज्ड की तरह देखता है, क्योंकि उनके हमारे अंदर कुछ ऐसे थॉट्स हैं कि mistake shall be avoided at any cost, है ना। कुछ हमारे अंदर ऐसी बिलीफ है कि मिस्टेक्स को हमको किसी भी तरीके से अवॉइड करना है, हमको मिस्टेक्स करना ही नहीं है। इस माइंडसेट की वजह से जब भी हम छोटे मोटे मिस्टेक करते हैं तो हम उसको नेगेटिव ले लेते हैं कि सेल्फ क्रिटिसिज्म में फंस जाते हैं कि अरे यार कुछ गलत कर दिया, हमसे गड़बड़ी हो गई। तो ये नेगेटिव सेंस में हम मिस्टेक्स को लेते हैं। इस वजह से मिस्टेक्स को एक्नॉलेज करने के बजाय उसको अवॉइड करना चाहते हैं। और यही सब कुछ होता है self sabotaging beliefs, self destructive beliefs, जो हमारे अंदर धीरे धीरे आते जा रहे हैं। बस हमको इन्हीं को अवॉइड करना है। इसलिए हमको हमारे एक्शंस को ऑब्जर्व करना है, जो मिस्टेक्स कर रहे हैं उसको पॉजिटिव सेंस में लेना है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है the role of self discipline. तो सेल्फ descipline को Mark Douglas कुछ ऐसे डिफाइन करते हैं कि एक, एक ऐसा मेंटल प्रोसेस है जहाँ पर हम अपने जो फोकस होते हैं उसको शिफ्ट करते हैं हमारे डिज़ायर्स की ओर, हमारे गोल्स की ओर। तो इसमें वो खुद का एग्जांपल लेते हुए बताते हैं कि एक समय की बात है जब Mark Douglas 1978 के आसपास की बात बताते हैं कि वो चाहते थे कि वो रनर बने, रनर बने इन द सेंस वो रनिंग करें, वो ऐसा चाहते थे, है ना। लेकिन बहुत टाइम हो गया था कि उनको रनिंग छोड़े हुए, तो वो चाहते थे मैं भी डेली रनिंग करूँ, काफ़ी रनिंग करूँ। तो वो एक दिन अचानक से उठ गए और रनिंग शूज़ पहनकर दौड़ने निकल गए। वो जैसे ही थोड़ा बहुत दौड़ते हैं उनको सरप्राइज़ होता है कि जब मैं छोटा था तो बहुत अच्छा दौड़ा करता था, लेकिन अभी थोड़ा सा दौड़ के मैं एग्जॉस्ट हो गया हूँ, है ना। तो जब वो वापस अंदर अपने रूम में आते हैं उनको लगता है अरे यार क्या हो गया, मैं तो अच्छा दौड़ा करता था, अभी दौड़ क्यों नहीं पा रहा हूँ।
तो इसलिए वो बोलते हैं कि अब मैं इसको अपने हैबिट में बनाऊंगा, फिर मैं दौड़ूंगा। तो नेक्स्ट डे क्या होता है, वो क्योंकि फर्स्ट डे हार चुके होते हैं, जिसकी वजह से नेक्स्ट डे जब वो उठते हैं तो सोचते हैं अरे यार दौड़ नहीं पाया था, आज नहीं दौड़ता हूँ, आज रेस्ट करता हूँ। तो ऐसे वो अल्टरनेट डेज़ में कभी दौड़ने जाते थे, कभी नहीं जाते थे। तो वो बताते हैं कि ज़्यादातर मोस्ट ऑफ द केसेस में होता ये था कि वो दौड़ने नहीं जाते थे, जबकि वो अंदर से वो चाहते थे कि वो एक रनर बने। तो ऐसे होता गया कि वो दो हफ्ते बाद फिर से एक दिन दौड़ने गए, फिर देखे इस बार भी उतने ही दौड़ पा रहे हैं, पहले से कम ही दौड़े इस बार भी। तो फिर से वो एक दो हफ्ते दौड़ने नहीं जाते थे, फिर से तीन चार हफ्ते बाद दौड़ने जा रहे हैं, देख रहे हैं उनका इंप्रूवमेंट हो ही नहीं रहा है। तो ये वो बता रहे हैं कि इस, इस टाइम वो सेल्फ डिसिप्लिन में नहीं थे, जिसकी वजह से वो जो चाहते थे कि मैं रनर बनूँ, I am a runner, वो ऐसा चाहते थे कि मैं रनर हूँ, वो ये चीज़ फुलफिल नहीं हो पा रही थी। फिर वो डिसाइड करते हैं बहुत टाइम के बाद, वो डिसाइड करते हैं कि नहीं ऐसे नहीं होगा, मुझे रोज़ सुबह उठना ही पड़ेगा, कुछ भी चीज़ें हो जाए, और मुझे दौड़ने जाना ही पड़ेगा। जब तक कि वो ऐसा ठाने नहीं थे, वो पहले दिन उठ कर गए, कुछ देर दौड़े, नेक्स्ट डे गए, थोड़ा सा दौड़े, फिर वो सोचे अब ऐसा होगा कि जिस भी दिन दौड़ूंगा नेक्स्ट डे एक कदम मैं कम से कम पहले दिन से ज़्यादा दौड़ूंगा। अब वो ऐसे छोटे-छोटे स्टेप्स लेने लगे। तो हुआ क्या धीरे-धीरे कि स्टार्टिंग के कुछ दिनों में तो ये होता था कि जब वो उठते थे तो दौड़ने ना जाएं उसके बहाने उनको ज़्यादा मिलते थे, अरे यार आज तो धूप ज़्यादा है, मैं थोड़ा थक गया हूँ, अरे बारिश हो सकती है। तो ऐसे बहुत हज़ारों बहाने उनको दिमाग में आते थे, लेकिन वो सोच चुके थे कि थोड़ा-थोड़ा दौड़ना है। और ये कब हुआ, ये छः महीने के बाद हुआ, है ना। तो स्टार्टिंग छः महीने तक वो कुछ ना कुछ बहाने बनाते रहे और दौड़ नहीं पा रहे थे। लेकिन जब उन्होंने कुछ के अंदर थोड़ा सा डिसिप्लिन को इम्प्रूव किया और वो सोचे कि करूँ मैं थोड़ा थोड़ा स्टेप्स लूँ, तो हुआ ये कि धीरे धीरे दौड़ते दौड़ते जो उनका टारगेट था कि मैं चार माइल चार माइल्स दौड़ सकूँ, है ना, तो वो ईज़िली उसको करने लगे। और ऐसा कुछ टाइम के बाद आया कि स्टार्टिंग में एक महीने दो महीने उनको स्ट्रगल करना पड़ा, ये डिसिप्लिन उनको क्रिएट करना पड़ा, ज़बरदस्ती उठ के जाना पड़ा। फिर कुछ टाइम के बाद हुआ ये कि उनके हैबिट में आ गया था, अब उनको एफर्ट लगाना नहीं पड़ रहा था, वो अपने आप ही उठते थे, उनका शेड्यूल बन गया था और वो दौड़ने जाते थे। तो वो बताना ये चाह रहे हैं कि हमको भी कुछ एक सेट ऑफ रूल्स को फॉलो करना है, हमको भी खुद के अंदर एक सेल्फ डिसिप्लिन क्रिएट करना है। हाँ, सेल्फ डिसिप्लिन क्रिएट जब हम करना चाहेंगे तो स्टार्टिंग में हमको बहुत ज़्यादा एफर्ट पुट करना पड़ेगा, लेकिन अगर हम उस चीज़ को कंसिस्टेंट करते रहेंगे काफ़ी लंबे समय तक, तो वो डिसिप्लिन हमको डिसिप्लिन की तरह नहीं लगेगा, मतलब वो बोझ की तरह नहीं लगेगा, वो हमारी आदत में आ जाएगी, वो हमारे हैबिट में आ जाएगी, वो चीज़ें अपने आप ही होंगे एफर्टलेसली। तो यही वो चाहते हैं कि हम भी Trading में ऐसे ही हो जाएं कि हम अगर कुछ रूल्स बनाए हुए हैं, कुछ रूल्स होते हैं, हम ना trading is just a game of rules, rules को हमको फॉलो करना है रिलीजियसली, है ना। तो जो भी रूल्स हैं ये फॉलो करना स्टार्टिंग में हमको हमारे लिए बहुत डिफिकल्ट हो सकता है, लेकिन अगर हम धीरे धीरे करते रहें करते रहें करते रहें तो एक टाइम होगा कि रूल्स फॉलो करना हमारे लिए एफर्टलेस हो जाएगा, हम ईजिली कोई से भी रूल्स को फॉलो कर सकें।
जो नेक्स्ट सब पार्ट है उसका नाम है creating a belief in consistency. तो इस पार्ट में वो ये बता रहे हैं कि हमको खुद के अंदर एक बिलीफ जनरेट करना पड़ेगा कि यस वी आर कंसिस्टेंट। हमको एक ऐसा बिलीफ जनरेट करना पड़ेगा कि yes I am a consistently successful trader. हमको ऐसा करना पड़ेगा। लेकिन ये होगा कैसे? एक सेंटेंस बोल देने से उस चीज़ों को कर पाना बहुत ही मुश्किल लगता है, राइट? अगर कोई बोल रहा है कि मुझे रिच बनना है, ठीक है, हाँ, लेकिन इसको एक्शन में लाएंगे कैसे? तो यही बता रहे हैं कि I have to become a consistent या फिर I am a consistent successful trader. इसको अगर हमको एक्शन में लाना है तो पहले इसको हमको पार्ट्स में ब्रेक करना पड़ेगा। तो वो यही बता रहे हैं कि अगर हमको ये जो बिलीफ सिस्टम हमारे अंदर डेवलप करना है तो हमको क्या करना पड़ेगा, पहले डिसिप्लिन के साथ कुछ चीज़ों को फॉलो करना पड़ेगा, पर एक सेल्फ डिसिप्लिन लाना पड़ेगा। तो ये बता रहे हैं अगर इस स्टेप्स को हम अगर फॉलो करते हैं पूरे डिसिप्लिन के साथ तो धीरे-धीरे हम एक कंसिस्टेंट रिजल्ट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सेवन पॉइंट्स बताया गया है जिसको अगर हम फॉलो करते हैं जिससे कि हम कंसिस्टेंट विनर बन सकते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट बता रहे हैं कि I am a consistent winner because first कि I objectively identify my edges. वो बोल रहे हैं मैं कंसिस्टेंट सक्सेसफुल विनर हूँ, क्यों? क्योंकि मैं अपने एजेस को ऑब्जेक्टिवली फॉलो करता हूँ। मेरा कुछ एज है उसको मैं ऑब्जेक्ट की तरह देखता हूँ, ऑब्जेक्टिव वे में उसको देखता हूँ और उसको फॉलो करता हूँ अपने एजेस को, फर्स्ट पॉइंट, इसलिए मैं एक कंसिस्टेंट विनर हूँ। सेकंड पॉइंट कि हर ट्रेड लेने से पहले मैं अपने रिस्क को डिफाइन करता हूँ, इसलिए मैं एक कंसिस्टेंट trader हूँ। थर्ड पॉइंट कि जो भी ट्रेड ले रहा हूँ उससे पहले जो भी रिस्क हो रहा है उसको मैं कंप्लीटली एक्सेप्ट करता हूँ। अगर मैं उतना रिस्क लेने के कैपेबल नहीं हूँ तो उस ट्रेड को मैं जाने दूंगा, इसलिए मैं सक्सेसफुल trader हूँ। मेरा जो भी एज है उसमें अगर कुछ अपॉर्चुनिटीज़ आ रही है तो without any kind of hesitation मैं उसमें ट्रेड लूँगा, इसलिए मैं कंसिस्टेंट विनर हूँ। ये सब बिलीफ हमको बोलना पड़ेगा, हमको लाना पड़ेगा खुद के अंदर। फिफ्थ पॉइंट बता रहे हैं जब भी मार्केट मुझे पैसे प्रोवाइड करना चाहेगी मैं उस पैसे को लूँगा, इसलिए मैं कंसिस्टेंट विनर हूँ। मैं हर वो अपने स्टेप को मॉनिटर करूँगा जिसमें ट्रेडिंग एरर कर सकता हूँ। अगर मुझे कंसिस्टेंट विनर बनना है तो ये जो भी प्रिंसिपल्स है उसको मैं बहुत अच्छे से समझता हूँ, इसलिए मैं इसको कभी वॉयलेट नहीं करूँगा। ये जो भी हमने सात पाँच छः सात जो भी हमने प्रिंसिपल्स बताए हैं, अगर इस स्टेप्स को हम रिलीजियसली फॉलो करते हैं पूरे डिसिप्लिन के साथ तो यस हम खुद को बोल पाएंगे कुछ समय के बाद कि we are a consistent winner. तो ये चीज़ Mark Douglas बता रहे हैं कि अगर ये जो भी स्टेप्स बताए हैं, अगर हम धीरे-धीरे इसको फॉलो करते जाते हैं, फॉलो करते जाते हैं, तो जो ट्रेडिंग एरर्स हम करते हैं, जो बहुत ही मोस्ट कॉमन ट्रेडिंग एरर्स है कि हम अपना रिस्क डिफाइन नहीं कर रहे हैं, ट्रेड लेने से पहले हम प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट नहीं कर रहे हैं, या फिर, अ, रैंडम रिवॉर्ड्स के पीछे भाग रहे हैं, या फिर किसी एक पर्टिकुलर एज पर ट्रेड नहीं ले रहे हैं, या फिर उसको कंटिन्यूसली फॉलो नहीं कर रहे हैं, तो ये बहुत सिली सिली ट्रेडिंग एरर्स जो हम करते हैं रेगुलरली, हमको बस इसको अवॉइड करना है। जैसे जैसे हम ट्रेडिंग एरर्स को अवॉइड करेंगे हमको थोड़ा बहुत रिजल्ट दिखने मिले, दिखने लगेगा। जैसे ये थोड़ा सा रिजल्ट दिखने मिलेगा, हमारे अंदर का एक कॉन्फिडेंस, हमारे अंदर का बिलीव जो सिस्टम है ना, वो धीरे धीरे ग्रो होता जाएगा। और बस हमको यही करना है, हमको खुद के अंदर एक सेल्फ डिसिप्लिन लेकर आना है, जिसके कारण हमको कुछ रिवॉर्ड्स दिखेंगे, उसके कुछ रिजल्ट्स दिखेंगे और एक बिलीफ सिस्टम जनरेट होगा कि yes I am a consistent winner, I am a consistently successful trader. बस ये बिलीफ को ही हमको जनरेट करना है। तो यहाँ तक बस Mark Douglas यही बता रहे थे कि किस प्रकार से हमको कुछ खुद के पर्सनालिटी में ट्रांसफॉर्मेशन करना है, कुछ बिलीफ सिस्टम को जनरेट करना है, कुछ डिसिप्लिन फॉलो करना है और कंसिस्टेंटली सक्सेसफुल trader होने के लिए कुछ स्टेप्स को फॉलो करना है। स्मॉल ट्रेडिंग एरर्स को हमको अवॉइड करना है, क्योंकि ट्रेडिंग में जो स्मॉल मिस्टेक्स होते हैं उसके रिजल्ट बहुत डिजास्टर्स हो सकते हैं। तो फिर यहाँ पर चैप्टर एंड होता है। अब इसके बाद एक एक्सरसाइज दिया हुआ, इस चैप्टर का ही पार्ट है, तो इस एक्सरसाइज को हमको फॉलो करना है। बहुत ही सिंपल सा एक्सरसाइज है, आप बहुत भी सुने होंगे बार बार भी, बहुत सारे वीडियोस में, बट यहाँ सिस्टमेटिक तरीके से दिया गया है। मैं आपको बताता हूँ, बहुत ध्यान से इस पार्ट को सुनिए और फॉलो करने का ज़रूर ट्राई करना। ऐसा नहीं हो कि हम सुन के निकाल रहे हैं, ऐसे करने पर हमको रिजल्ट नहीं मिलेगा। इस एक्सरसाइज का नाम है learning to trade an edge like a casino. तो इस वाले एक्सरसाइज के थ्रू यही वो बताना चाह रहे हैं कि वो हमको एक casino की तरह एक्ट करना सिखाना चाह रहे हैं कि हमको कहीं ना कहीं हमारे मेंटल फ्रेमवर्क में हमारे अंदर ये बिलीफ होना चाहिए कि हमारा जो भी सेटअप है, हमारा जो भी एज है, वो कहीं ना कहीं ऑड्स को हमारे फेवर में डालेगा ही डालेगा। बस इसी माइंडसेट के साथ, इसी बिलीफ के साथ हमको इस एक्सरसाइज को फॉलो करना है। तो Mark Douglas बताते हैं जो फर्स्ट स्टेप है इस एक्सरसाइज का वो ये है कि पिकअप द मार्केट. सबसे पहले हमको कोई सा एक मार्केट को चूज़ करना है। मार्केट इन द सेंस वो बोल रहे हैं आप कोई सा भी एक, चाहे अगर आप कमोडिटी में करते हैं तो उसको एक पकड़ लीजिए, अगर आप इक्विटी में करते हैं तो इक्विटी के कुछ चुनिंदा शेयर्स जिसको आप फॉलो करना चाहते हैं उसको पकड़ लीजिए। आप जिसमें भी करना चाहते हैं बस एक कुछ सेट, कुछ को पकड़ के रखिए। आप रैंडमली मत करिए कि आपका कुछ एज है, कुछ सेटअप है, उसको आप यहाँ भी अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ भी अप्लाई कर रहे हैं, नहीं, वो जिस पे वर्क करता है, जिस पे कुछ आपने ट्राई कर रखा है उसको एक फॉलो कर लिया, तो पिकअप अ मार्केट, ये फर्स्ट पार्ट है। जो सेकंड पार्ट बोल रहे हैं choose a set of variables that define an edge. तो वो बोल रहे हैं जो भी आपका सेटअप है, है ना, ट्रेडिंग सेटअप में जो भी इंपॉर्टेंट वेरिएबल्स हैं उस वेरिएबल्स को प्रॉपरली आपको डिफाइन करना है, है ना, ऐसा ना हो और उसको डिफाइन करके आपको नोट डाउन करना है, है ना, क्योंकि आप उसी वेरिएबल्स को हर बार जब भी इस पर्टिकुलर एज को यूज़ करेंगे तो उसी वेरिएबल्स का आप यूज़ करेंगे, उसके अलावा एक भी वेरिएबल्स ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे या उसके अलावा एक भी वेरिएबल्स को आप कम नहीं करेंगे। बस हमको यही चीज़ करना है। फर्स्ट स्टेप ये था मार्केट आइडेंटिफाई करना है, सेकंड एज में कुछ वेरिएबल्स को सेलेक्ट करना है।
थर्ड है ट्रेड एंट्री। हमारा जो भी एज है उसमें जो भी ट्रेड एंट्री के रूल्स हैं उसको हमको प्रॉपरली लिख के रखना है। हाँ भाई, ये हमारा एज है, इस एज के हिसाब से ये है हमारा ट्रेड एंट्री का रूल। जब ये ट्रेड एंट्री पर अगर कोई पॉइंट आएगा तभी मैं ट्रेड लेने वाला हूँ। सिमिलरली ट्रेड एग्जिट का rule, in the sense stop loss की बात हो रही है यहाँ पर, टारगेट की नहीं, स्टॉप लॉस की बात हो रही है कि हमारा जो भी एज है उसमें बता रहा है कि अगर ये कुछ ऐसा आएगा उसके बाद मैं यहाँ से एग्जिट करने वाला हूँ। क्योंकि इस बात को समझिए, एक सर्टेन लिमिट होता है कि आप कुछ ट्रेड ले रहे हैं उसके अगेंस्ट अगर कोई ट्रेड आ रहा है तो सर्टेन लिमिट तक अगर वो चला गया तो उसके बाद वापस वो आएगा, इसकी गारंटी बहुत कम होती है। इसलिए एक पर्टिकुलर पॉइंट होना चाहिए जिसके बाद हम आप वहाँ से एग्जिट कर जाएंगे। इसलिए स्टॉप लॉस एग्जिट ये है नेक्स्ट पॉइंट। जो फिफ्थ पॉइंट है वो है टाइम फ्रेम। इसमें बता रहे हैं आपका जो भी एज लिखे हैं ना उसका एक पर्टिकुलर टाइम फ्रेम आपके पास होना चाहिए कि हाँ जो भी मैं ट्रेड एंट्री करने वाला हूँ वो इसी पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में करने वाला हूँ और जो मेरा स्टॉप लॉस एग्जिट होगा वो भी इसी टाइम फ्रेम पे होने वाला है हर एक ट्रेड के लिए उस एज, उस पर्टिकुलर एज में। हाँ, मार्केट एनालिसिस के लिए आप अलग-अलग टाइम फ्रेम यूज़ कर सकते हैं, but for entry and exit आपका जो एज कहता है उसी टाइम फ्रेम पे आपको वो चीज़ एक्शन को एग्जीक्यूट करना है। जो सिक्स्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस एक्सरसाइज का वो है टेकिंग प्रॉफिट्स, है ना। इस वाले पॉइंट को Mark Douglas बहुत ही डिफ़िकल्ट और मोस्ट इम्पॉर्टेंट, अ, पार्ट बोल रहे हैं, क्योंकि, अ, मार्केट से प्रॉफिट ले पाना, यही सब प्रॉफिट को बुक करके घर लेके जाना, ये इसी को सबसे वो कठिन प्रोसेस बताते हैं और इसको मास्टर करना बहुत, अ, समय लग सकता है एज अ बिगनर हमको। वो ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जब आप मार्केट में आ जाते हैं, मान लीजिए आपके फेवर में अगर कोई ट्रेड चल रहा है तो वो कब तक आपके फेवर में चलेगा आप इसको आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। वो कितना आगे तक जाएगा, कब तक आपको प्रॉफिट देगा, आप इसको आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। इसलिए आपको प्रॉफिट बुक करने के लिए भी कुछ रूल्स डिफाइन करने पड़ेंगे। तो इसमें वो खुद का एग्जांपल लेते हुए ये बता रहे हैं कि जब वो, अ, प्रॉफिट बुक करने का उनका ये तरीका होता था कि आप देखे होंगे कई बार कि अगर हम कुछ प्रॉफिट किसी ट्रेड में है ना और वो हमारे डायरेक्शन में जा रहे हैं तो हम देखते हैं कभी इतना मैक्सिमम प्रॉफिट था कि जब हम उसको बुक करते हैं तो जनरली वो उतना नहीं रहता है, उससे हमेशा हम कम ही बुक करते हैं जो भी मैक्सिमम प्रॉफिट हम देखे हुए होते हैं उससे। क्यों ऐसा? क्योंकि हमको पता ही नहीं है। कई बार तो ये होता है कि प्रॉफिट दिखा रहा था लेकिन जब हम एट लास्ट उसको लॉसेस में ही एंड अप करते हैं। तो यही वो बता रहे हैं क्योंकि हमको प्रॉफिट बुक करने का तरीका ही नहीं पता है। तो वो अपना एक्सपीरियंस ये बता रहे हैं। वो ऐसा इसलिए बता रहे हैं कि आपके फेवर में अगर कुछ ट्रेड जा रहा है तो उसमें प्रॉफिट को बुक करना मुश्किल इसलिए होता है क्योंकि मार्केट एकदम स्ट्रेट लाइन में मूव नहीं करती है, है ना, वो जिगजैग पैटर्न में मूव करती है। तो जब वो जिग का एक बड़ा स्विंग आता है आपके डायरेक्शन में तो आपको प्रॉफिट दिखाता है, लेकिन जब वो आपके अगेंस्ट में जाता है वो छोटा स्विंग, तो आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं कि आप वो स्विंग वो हल्का सा पुल बैक है वापस आपके डायरेक्शन में आएगा या फिर वो अगेंस्ट रिवर्सल हो जाएगा। इसकी वजह से प्रॉफिट को बुक कर पाना काफ़ी डिफिकल्ट है। तो इसका सॉल्यूशन वो खुद ऐसे बता रहे हैं कि जो भी क्वांटिटीज़ है डिवाइड बाय थ्री करना है, तीन पार्ट्स में डिवाइड करना है। जब भी एक पर्टिकुलर सेट का टारगेट आता है वहाँ पे एक फर्स्ट लेग जो है आपका तीन पार्ट्स में फर्स्ट लेग है उसको आपको कट ऑफ कर लेना है। इससे क्या होगा कि आप कुछ पोर्शन का प्रॉफिट आप बुक कर लेंगे और जो बाकी दो पार्ट है उसको आपको रन होने दे, आपको अपना जो बचे हुए दो लेग्स हैं उसके स्टॉप लॉस को थोड़ा एडजस्ट करके नीचे ले आना है, जिससे कि आपके जो लॉसेज होंगे वो इस प्रकार से होंगे कि आप लॉस ना करें ज़्यादा। फिर वो जैसे ही दोबारा और नीचे रन करता है आपके डायरेक्शन में, एक नेक्स्ट टारगेट के बाद आपका जो आपका सेकंड पार्ट है, दो लेग बचे हुए उसमें सेकंड पार्ट को भी आप बुक कर लें और जो थर्ड है उसका स्टॉप लॉस को और नीचे लेकर आ जाएं। तो इस प्रकार से वो बता रहे हैं, क्योंकि वो अपना एक्सपीरियंस बता रहे हैं इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि दोनों पॉसिबिलिटी किसी भी पॉइंट से या तो आपके फेवर में भी जा सकता है, अगेंस्ट में भी जा सकता है। तो अगर वो फेवर में जाता है तो हम मिस ना करें उस अपॉर्चुनिटी को, और अगर वो अगेंस्ट में जाता है तो कुछ ना कुछ तो हम प्रॉफिट लेकर जाएँ। ये उनका थॉट प्रोसेस, बहुत ही simple thought process. Next point है Trading इन सैम्पल साइजेस। तो वो यही बता रहे हैं कि आप कोई सा भी ट्रेड क्यों ना करें, आपका सैम्पल साइज़ होना बहुत इंपॉर्टेंट है। इन द सेंस आप जो भी आपका सेटअप है, जो भी एज है, उसको एक particular sufficient amount of trades दें ताकि आप उसको एक्यूरेसी को उसको समझ पाएँ, उसके रिजल्ट को आप देख सकें। ऐसा ना हो कि आप एक ट्रेड लिए, पांच ट्रेड लिए, दस ट्रेड लिए और वहाँ से सेटअप ही चेंज कर लिया, अपना एज ही चेंज कर लिया। वो कहते हैं कि हमको एटलीस्ट ट्वेंटी, उनके हिसाब से वो बता रहे थे कि एटलीस्ट उनको ट्वेंटी ट्रेड्स देने चाहिए, उसके बाद ही हमको रिजल्ट को आइडेंटिफाई करना चाहिए। लेकिन आज के टाइम पे क्योंकि मार्केट कुछ अलग ही बिहेव करती है, मेरे हिसाब से तो आपको फिफ्टी ट्रेड्स लेने चाहिए, उसके बाद ही उसके रिजल्ट को जज करना चाहिए। नेक्स्ट पार्ट है टेस्टिंग। तो ये कहते हैं आपका जो भी सेटअप है या फिर एज है उसको आपको टेस्ट करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपके पास कुछ टेस्टिंग टूल है जिससे आप अगर बैक टेस्ट कर सकते हैं, बैक टेस्ट करके देखिए कि पिछले कई सालों में, पिछले कई हफ्तों में किस प्रकार से उसका बिहेवियर है, उसके हिसाब से आपको उसका फ्यूचर प्रेडिक्शन आप कर सकते हैं, है ना। या फिर आप फॉरवर्ड टेस्टिंग भी कर सकते हैं मैनुअली कुछ टाइम के लिए। तो आपको टेस्टिंग करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो नेक्स्ट पार्ट है वो एक्सेप्टिंग द रिस्क. इसका मतलब वही कह रहे हैं, हम ऑलरेडी सीखते हैं कि हम लॉसेस को अवॉइड नहीं कर सकते हैं, हमको अवॉइड करना भी नहीं, हमको समझना है कि कभी हमारे फेवर में जा सकता है, कभी हमारे अगेंस्ट में जा सकता है। जब हमारे अगेंस्ट में जाएगा तो हमको स्मॉल लॉसेस देकर उसको एक्सेप्ट करना है। और नेक्स्ट पार्ट वो बता रहे हैं वो है डूइंग दी एक्सरसाइज। वो यही कह रहे हैं अभी तक जो भी पॉइंट्स बताए इसको हमको रिलीजियसली फॉलो करना ही करना है। वापस से इस पॉइंट को मैं वापस लिस्ट करता हूँ, उन्होंने जो भी बताया उस चीज़ों को, इस एक्सरसाइज में जो चीज़ों को आप लाइन से करना है उसको एक कॉपी पकड़िए, रूल्स को इसको लिखिए पहले, है ना, उसके बाद ही आपको इसको फॉलो करना है कुछ टाइम। फर्स्ट पॉइंट था पिक अ मार्केट, आपको कोई सा एक मार्केट आइडेंटिफाई करना है जिसमें आप ट्रेड करेंगे। सेकंड है आपको अपना एज जो भी है आपका सेटअप है उसके वेरिएबल्स को डिफाइन करके रखना है और उस वहाँ से हिलना डुलना नहीं है। थर्ड पॉइंट है ट्रेड एंट्री, आपको ट्रेड एंट्री आप कैसे लेंगे उसको डिफाइन करना है। फोर्थ पॉइंट है स्टॉप लॉस एग्जिट, कि आप किस कंडीशन में एग्जिट करेंगे।
फिफ्थ पॉइंट है टाइम फ्रेम। आपका टाइम फ्रेम जो आप एंट्री करने वाले हैं, एग्जिट करने वाले हैं, उसका सेम होना चाहिए, आप बार बार उसको चेंज नहीं करने वाले हैं। सिक्स पॉइंट है टेकिंग प्रॉफिट्स। ये काफ़ी मुश्किल या डिफिकल्ट पार्ट है मास्टर करना। स्टार्टिंग में अपन धीरे धीरे जो भी कोई से भी क्वांटिटीज़ को डिवाइड बाय थ्री करना है और अपने प्रॉफिट को रन करने के लिए हमको स्पेस देना है। नेक्स्ट पॉइंट है Trading इन सैम्पल साइजेस। वो यही बता रहे हैं कि एक पर्टिकुलर सेट ऑफ सैम्पल होना चाहिए। वो ये कह रहे हैं ट्रेडिंग बाय सैम्पल साइज मतलब आपको कोई सा भी जो आपका एज है सेटअप उसको एक पर्टिकुलर स्पेस देना है, पर्टिकुलर सैम्पल साइज देखना है उसके इफेक्टिवनेस को चेक करने के लिए। नेक्स्ट पॉइंट है टेस्टिंग, है ना। आप कोई सा भी आप सेटअप या एज यूज़ कर रहे हैं तो उससे पहले थोड़ा उसको टेस्ट करिए, बैकवर्ड टेस्ट करिए, फॉरवर्ड टेस्ट करिए, उसके बाद डायरेक्टली उसको इम्प्लीमेंट करिए मार्केट में। नेक्स्ट पॉइंट है एक्सेप्टेंस द रिस्क, है ना। रिस्क को हम एलिमिनेट नहीं कर सकते, हमको पता है कोई सा भी ट्रेड हम लेते हैं या तो ऊपर जाएगा तो नीचे जाएगा, हमारे फेवर में जाएगा अगेंस्ट में जाएगा, तो जो भी लॉसेस होते हैं उसको एक्सेप्ट करना हमको सीखना पड़ेगा। तो फाइनल नोट यही बताना चाहूँगा यार, है ना, यहाँ video पढ़ने के बाद ये मत करिए कि इसको बस video की तरह देखिए, प्लीज़ ये रिक्वेस्ट है, फॉलो करिए, है ना। हमको समझ आ चुका है कि साइकोलॉजी को इम्प्रूव करना is not an easy task, इसमें समय लगता है, वक्त लगता है, सेल्फ डिसिप्लिन हमको क्रिएट करना पड़ता है। Mark Douglas ने बताया उनको दौड़ने का जो एक हैबिट बनाना था उसको सीखने के लिए उनको छः से आठ महीने लग गए, है ना। स्टार्टिंग के छः महीने, चार पाँच महीने तो वो सिर्फ बहाने बनाते रह गए, है ना। लेकिन हमको सेल्फ डिसिप्लिन के लिए धीरे धीरे स्टेप्स लेना है, रेगुलरली करना है। शुरू में हमको एफर्ट डालना पड़ेगा उस डिसिप्लिन को क्रिएट करने के लिए, लेकिन आफ्टर सम टाइम वो डिसिप्लिन हमारे हैबिट में आ जाएगी और हमको एफर्ट नहीं डालना पड़ेगा, चीज़ें एफर्टलेसली होगी। सिमिलरली Trading में जो हमको कंसिस्टेंसी गेन करना है, रूल्स फॉलो करना है, स्टार्टिंग में हमको मेहनत लगेगी, लेकिन आफ्टर सम टाइम कुछ समय एफर्ट के बाद वो चीज़ एफर्टलेसली हम करने लगेंगे, वो हमारे हैबिट में आ जाएंगी। तो वो यही कह रहे हैं चीज़ों को हमको फॉलो करना है, एक महीने दो महीने। मैं भी फॉलो कर रहा हूँ चीज़ें, मैं भी सीख रहा हूँ, मैं चाहता हूँ मेरे साथ आप लोगों भी ये चीज़ों को फॉलो करें। प्लीज़ कमेंट करके बताइए यस we gonna follow. मैं चाहता हूँ कि आप सभी जित-, जितने भी वीडियोस देख रहे हैं, प्लीज़ कोई सा भी एक पर्टिकुलर सेट, सेटअप पकड़िए, कोई सा भी एक पर्टिकुलर एज पकड़िए, उसको फॉलो कर लिए एक महीने के लिए। यार एक, एक महीने अगर आप इधर उधर छोड़कर इसी को फॉलो करेंगे तो हो सकता है आप ज़्यादा पैसे ना बनाएं, लेकिन एक डिसिप्लिन क्रिएट करेंगे और डिसिप्लिन ही है जो हमको क्रिएट करना है इस मार्केट में। मैं चाहता हूँ एक महीने दो महीने आप ट्राई करें, एक ही सेटअप को पकड़ के फॉलो करें, इस एक्सरसाइज को करें, तभी हमको रिजल्ट देखने मिलेगा। कमेंट करके बताएं कितने लोग फॉलो करने वाले हैं इस प्रोसेस को, इस एक्सरसाइज को। और मैं चाहूँगा कि एक महीने बाद आप वापस आकर जो भी आपका रिजल्ट आएगा उसको इस कमेंट, इस video के कमेंट में लिख कर बताएं, यस कि मैंने एक महीने फॉलो किया है, उसका रिजल्ट मुझे ऐसा दिखा है। Thank you so much. इस video को यहीं पर एंड करते हैं, इस, इस समरी को यहीं पर एंड करते हैं, इस बुक की समरी को। और इसी प्रकार से मैं नए बुक की समरी के साथ वापस एक नई playlist बना कर आऊँगा। Thank you so much इतना सारा सपोर्ट और प्यार देने के लिए इस playlist को।